हेलो एवरीवन, सो आज हम अब इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको सुबह टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट किया था। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। ठीक है, तो आप क्वेश्चन को समझते हैं कि क्वेश्चन में किस तरीके का उसने हमसे इन्फॉर्मेशन दी हुई है और कैसे इसे अप्रोच करना है। देखिए, सो क्वेश्चन में बोला क्या गया है कि the table given below shows the information about a shopkeeper who manufacture a certain number of candles at home in four different years, out of which some are sold and some remained unsold. ठीक है, और उसने बोला कि out of the total number of candles जो सोल्ड होती हैं, some are sold at a profit of 25% and the remaining are sold at a profit of 30%। ठीक है, यहाँ पर टेबल को पहले समझ लेते हैं। उसने चार ईयर्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। ठीक है, और उसने क्या बोला है कि परसेंटेज ऑफ अनसोल्ड कैंडल्स जो हैं, ठीक है, एक जो शॉपकीपर है वो मैन्युफैक्चर करता है, उसमें से जो अनसोल्ड रह जाता है उसका परसेंटेज यहाँ पर दिया हुआ है, और जो सोल्ड हो जाता है उसमें से कुछ पार्ट वो सोल्ड करता है 25% के प्रॉफिट पर और कुछ पार्ट वो सोल्ड करता है 30% के प्रॉफिट पर। तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी हुई है अबाउट द 30% जो वो सोल्ड करता है। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ वैल्यूज अगर आप देखेंगे तो वेरिएबल्स में, उसके लिए उसने हमें इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी हुई है। क्या बोला है कि if P is the larger root and Q is the smaller root of the equation this, then A is equals to इतना and B is equals to इतना। तो सबसे पहले हम इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, अगर मैं इसको सॉल्व करना चाहूँगा, आप दोनों साइड अगर स्क्वायरिंग करेंगे तो x माइनस वन का whole square is equals to four हो जाएगा, x square plus one minus two x is equals to four हो जाएगा। यहाँ से आप लिख सकते हैं x square minus two x minus three is equals to zero. आप इसको थ्री और वन का यूज कर सकते हैं, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर positive, divided by one, divided by one, ये आपके पास हो जाएगा थ्री और ये आपके पास हो जाएगा नेगेटिव। तो लार्जर रूट जो है वो आपके पास कितना है, थ्री है, मतलब क्या p की वैल्यू आपके पास क्या है, थ्री है, और q की वैल्यू आपके पास क्या है, माइनस वन है। तो आपके पास a की वैल्यू इक्वल्स टू किसकी हो जाएगी, a आपके पास हो जाएगा twenty into Q square. Q square मतलब क्या आपके पास ट्वेंटी प्लस फाइव आपके पास हो गया ट्वेंटी फाइव। और अगर मैं बात करता हूँ b की, तो b इक्वल्स टू किसके हो जाएगा, थर्टी थ्री इंटू थ्री आपके पास हो गया ninety nine, ninety nine plus one आपके पास हो गया हंड्रेड। तो इसका मतलब आपके पास ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फाइव परसेंट। ठीक है, ये वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, हंड्रेड बाई सिक्स परसेंट।
ये वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी? 75 परसेंट और ये वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी? 80 परसेंट ठीक है, हमारे पास जो टेबल गिवन है उसमें हमें इंफॉर्मेशन पता चल गई। अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्वेश्चन में उसने हमसे क्या बोला है उसको समझिए। सो क्वेश्चन में वो क्या बोलता है हमसे कि what will be the total number of unsold candles manufactured in 2017 and 2019। ठीक है, उसने बात करी है कि 2017 में और 2019 में, ठीक है, आपको निकालना है जो total number of unsold candles है। तो देखिए आपके पास कुछ अनसोल्ड है, बाकी की आपकी रिमेनिंग क्या हो जाएँगी, वो सोल्ड हो जाएँगी। इसमें भी कुछ अनसोल्ड है, बाकी की रिमेनिंग सोल्ड हो जाएँगी। अगर मैं 2017 में बात करता हूँ तो आपके पास 25% कितनी है वो अनसोल्ड है, तो 75% आपकी सोल्ड हुई होंगी। 2019 में अगर मैं बात करता हूँ तो 37.5%, 37.5% को हम लिख सकते हैं कितना, थ्री बाय एट, ठीक है, और तो बाकी का फाइव बाई एट आपके पास सोल्ड हो गई होंगी, राइट। और उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ ये 30%, तो जो सोल्ड हो गई हैं उसमें से 30% पर जो सोल्ड हुई हैं और जो 25% पर सोल्ड हुई हैं, ठीक है, 60% है तो इसका 60%, ठीक है, राइट, तो इसका 40% आपकी सोल्ड हुई होगी 25% पर। सिमिलरली इसमें से भी आप कर लीजिए, यहाँ पर आपके पास 80% जो है वो 30% प्रॉफिट पर सोल्ड हुई है, ठीक है, और 25% पर सोल्ड कितना हुआ होगा फिर 20%, 20% ऑफ दिस मच, ठीक है। तो ये हमने एक ओवरव्यू हमने ले लिया। अब आगे हम स्टेटमेंट फर्स्ट पर पढ़ते हैं। उसने क्या बोला है कि the ratio of candles sold at 30% profit in 2017 to the total number of candles sold at 25% profit in 2019, उसका रेशियो आपके पास ये दिया हुआ है, ठीक है। तो स्टेटमेंट फर्स्ट की अगर मैं बात करता हूँ, आपके पास उसने बोला है कि रेशियो दिया हुआ है 30% प्रॉफिट पर, मतलब क्या इसका रेशियो, लेट अस सपोज ये आपके पास टोटल नंबर ऑफ जो मैन्युफैक्चरिंग हुई है वो ए हुई है, इसकी बी हुई है, ठीक है। तो इसके हिसाब से मैं लिख सकता हूँ ना कि आपके पास 60% ऑफ मतलब three by five of seventy five percent मतलब थ्री बाई फोर ऑफ ए, ठीक है। ये आपके पास हो गए जो 30% पर सोल्ड हुई है, ठीक है। और अगर मैं 25% पर देखता हूँ 2019 में, मतलब ये, ये आपके पास कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाय 20% मतलब one by five of five by eight into B, ठीक है। इन दोनों का रेशियो दिया हुआ है four is to one, right. So अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा, ये आपके पास कैंसिल आउट हो गया, ये आपके पास 2 टाइम्स गया, तो इसको मैं लिख सकता हूँ ना कितना कि nine by five A अपॉन ये आपके पास हो जाएगा B into two is equals to four by one, ठीक है। ये आपके पास टू टाइम्स गया, तो इसका मतलब ए इज टू बी आपके पास कितना आया, टेन इज टू नाइन आया, ठीक है। आपके पास इतनी इंफॉर्मेशन पता चली है। टोटल नंबर ऑफ जो मैन्युफैक्चरिंग हुई 2017 में और 2019 में, ठीक है, उसका रेशियो हमें पता है, बट आपको निकालना क्या था, आपको total number of unsold candles निकालने थे ना। यहाँ पर कहीं पर भी आपके पास एक्चुअल कोई नंबर नहीं दिया हुआ है, अगर हम सिर्फ स्टेटमेंट फर्स्ट की बात करें तो। तो इस वजह से आप सिर्फ स्टेटमेंट फर्स्ट से तो आंसर को फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। ऑलराइट, अगर मैं स्टेटमेंट सेकंड की बात करता हूँ तो वो हमसे क्या बोलता है कि total unsold candles in 2019 is इतना less than the number of sold candles in 2017, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ अनसोल्ड कैंडल्स जो हैं आपके पास 2019 में, मतलब क्या three by eight of B, ठीक है, ये जो आपके पास है वो इतना लेस है किससे, जो आपके पास सोल्ड कैंडल्स हैं 2017 में, ठीक है। सोल्ड कैंडल्स 2017 में कितनी है, वो आपके पास है सेवेंटी फाइव परसेंट, मतलब three by four of A से, ठीक है, इतना लेस है, इसका मतलब minus one six five zero, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से भी बात करूँ, यहाँ से आपके पास ए और बी, ठीक है, दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, एक इक्वेशन आ रही है, तो ऑब्वियसली आप यहाँ से भी आंसर को तो फाइंड आउट नहीं कर सकते इंडिविजुअली अगर मैं सेकंड की बात करूँ तो। अब अगर मैं थर्ड की बात करता हूँ तो थर्ड को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा बिकॉज इंपॉर्टेंट है। उसने क्या बोला है कि the unsold candles in 2017 are assumed to be sold, ठीक है। उसने बोला 2017 में जो आपके पास अनसोल्ड कैंडल्स थी ना, हमने मान लिया कि वो सब क्या हो गई, सोल्ड हो गई, ठीक है, वो सब क्या हो गई, वो सोल्ड हो गई। And this increase the number of candles sold at 30% profit in 2017 by इतना percent and the number of candles sold at 25% in 2017 become equals to the number of candles sold at 30% in 2019, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। उसने ये चीज़ बोली है कि मान लेते हैं ये आपके पास जो 25% ऑफ ए जो कैंडल्स थी, ठीक है, ये सब क्या हो गई, सोल्ड हो गई। अब ये अगर सोल्ड हो गई तो ऑब्वियसली ये सब किसमें आ जाएँगी, सोल्ड वाली कैटेगरी में आ जाएँगी। तो ये इस तरीके से सोल्ड हुई कि आपके पास जो 30% वाला था ना, 30% प्रॉफिट पर जो आपके पास नंबर ऑफ कैंडल्स थी वो इंक्रीज हो गई इतने परसेंट से। मतलब अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो अभी आपके पास कितनी थर्टी परसेंट प्रॉफिट पर सोल्ड हो रही है, वो आपके पास सिक्सटी परसेंट, मतलब three by five of सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब three by four of A. उसने क्या बोला कि ये वैल्यू जो है ना वो इंक्रीज हो जाती है इतने परसेंट से। अगर इतने परसेंट से इंक्रीज हो जाती है तो twenty two two by nine को हम लिखते हैं कितना? Two hundred upon nine percent. इतने परसेंट से इंक्रीज हो रही है मतलब इंटू इलेवन बाई नाइन में ये चीज़ लिख सकता हूँ। ठीक है? तो आपके पास अब जो थर्टी परसेंट प्रॉफिट पर सोल्ड हुई है टोटल 2017 में मैं बात कर रहा हूँ, वो आपके पास कितनी कैंडल्स हो गई? ये कैंडल्स हो गई। ठीक है? तो आपके पास 25 परसेंट प्रॉफिट पर जो सोल्ड हुई होंगी वो कितनी हो जाएँगी बताइए? ये अगर मैं सॉल्व करता हूँ, ये आपके पास आएगा कितना? इलेवन ए बाय ट्वेंटी। ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। ये आपके पास नंबर ऑफ कैंडल्स हैं जो कि सोल्ड हुई हैं किस पर? थर्टी परसेंट प्रॉफिट पर, है ना? तो ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट पर आपकी कितनी सोल्ड हुई होंगी? अब सारे के सारे आपके हंड्रेड परसेंट जो ए थे वो सोल्ड हो गए ना, इजंट इट? जिसमें से थर्टी परसेंट पर ये सोल्ड हुआ है, इसका मतलब A minus eleven A upon twenty अगर मैं कर दूँगा तो ये मेरे पास मतलब नाइन ए बाय ट्वेंटी इतने नंबर ऑफ कैंडल्स जो हमारे पास सोल्ड हुई हैं वो ट्वेंटी फाइव परसेंट पर सोल्ड ही होगी ना। ये जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन करा है इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, ठीक है, एक बार रिवाइंड करके फिर से देख लीजिएगा, राइट। तो ये आपके पास क्या हो गई, ट्वेंटी फाइव परसेंट पर सोल्ड होने वाली। अब उसने क्या बोला था आगे हमसे कि ये इक्वल हो जाती हैं किससे, जो नंबर ऑफ कैंडल्स आपकी सोल्ड होती है थर्टी परसेंट प्रॉफिट पर इन 2019। मतलब मैं ये चीज लिख सकता हूं ना कि nine A upon twenty equals to हो गई है किसके, जो आपके 2019 में थर्टी परसेंट पर सोल्ड हुई थी, मतलब इससे ये आपके पास बराबर किसके हो जाएगा, एटी परसेंट, मतलब four by five of five by eight of B के, राइट। तो यहाँ से देखिए ये कैंसिल आउट हो गया आपके पास, ये टू टाइम्स गया, ये टेन टाइम्स गया। सो यहाँ से ए अपॉन बी का रेशियो कितना आया, वो आपके पास टेन अपॉन नाइन आया, ठीक है। अगर आप इसको देखेंगे और स्टेटमेंट फर्स्ट को देखेंगे तो आपके पास ए और बी का रेशियो आपको मिल रहा है ना, इजंट it, मिल रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, आप इंडिविजुअली थर्ड से भी आंसर को फाइंड आउट नहीं कर सकते। लेकिन अब अगर मैं बात करता हूं फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट की, तो देखिए सेकंड स्टेटमेंट से आपके पास इंफॉर्मेशन जो दी गई थी वो क्या थी कि आपके पास three B upon A is equals to है three A upon four minus one six five zero के। आपके पास बी की वैल्यू और ए की वैल्यू नहीं पता थी, लेकिन अगर मैं फर्स्ट से यूज करता हूं ए और बी की वैल्यू को, तो इन दैट केस मैं ए और बी की इंडिविजुअल वैल्यूज निकाल सकता हूं। अगर मुझे वो पता चल जाएगा तो मैं उतना निकाल सकता हूं जो आपके पास अनसोल्ड कैंडल्स थी 2017 में और 2019 में, इजंट इट। इतना तो मैं आपके ऊपर करने के लिए छोड़ सकता हूं, Isn't it? अगर आपको ए और बी की वैल्यू पता चल जाएगी दैट केस आप आंसर को निकाल सकते हो। इसका मतलब क्या है, फर्स्ट और सेकंड सफिशिएंट है आंसर को फाइंड आउट करने के लिए। सिमिलरली अगर मैं सेकंड और थर्ड की बात करूं तो देखो थर्ड में भी वही इंफॉर्मेशन थी जो हमारे पास फर्स्ट में इंफॉर्मेशन थी। इसका मतलब again using the same thing कि थर्ड और सेकंड को अगर मैं जोड़ूंगा तो मुझे ए और बी की टोटल वैल्यू पता चल जाएगी। अगर ये मुझे पता चल गया तो जो क्वेश्चन में उसने हमसे पूछा वो हम फाइंड आउट आराम से कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं थर्ड और फर्स्ट को जोड़ता हूं ना, तब मैं इसके आंसर को नहीं निकाल सकता हूं, बिकॉज थर्ड से और फर्स्ट से हमारे पास सेम ही इंफॉर्मेशन आ रही है। फर्स्ट और थर्ड में कहीं पर भी एक्चुअल कोई एक नंबर नहीं दिया हुआ है जिससे कि हम फाइंड आउट कर सकें कि 2017 में और 2019 में टोटल अनसोल्ड कैंडल्स कितनी थी। तो इसी वजह से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, either first and second together और, अ, सेकंड एंड थर्ड टुगेदर, मतलब क्या डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा जिस तरीके से मैंने इसे एक्सप्लेन करा है। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स को इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसी वीडियोस डेली लाता रहता हूं और अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। ठीक है, थैंक यू सो मच।